आज हम एक और फराली स्नैक्स की रेसिपी लेके आए हैं। रेसिपी बड़ी सिंपल सी है लेकिन चटपटी है और सुपर हेल्दी है।
आज हम बनाने वाले हैं Sweet Potato से एक farali chat जो खाने में हेल्दी है और टेस्टी भी। इसमें आप ढेर सारे वेरिएशन कर सकते हैं। मैंने आज बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई है। upawas में अगर हेल्दी और कुछ चटपटा खाने को मन करे तो ये रेसिपी आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है।
है ना मज़ेदार? इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें Sweet Potato को बॉईल करना है। इसके लिए हम एक स्टीमर में 2 ग्लास जितना पानी ले लेंगे और फिर इसके ऊपर हम ये छन्नी रख देंगे।
और यहाँ पे मैंने Sweet Potato को अच्छे से वॉश करके क्लीन कर लिया है। इसे हम ढक्कन लगा के 15 से 20 मिनट तक स्लो फ्लेम पे पकने देंगे।
जब तक हमारे Sweet Potato बॉईल हो रहे हैं हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं।
2 हरी मिर्च को मैंने बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। सेंधा नमक लिया है क्योंकि upawas के लिए बना रहे हैं। आधा नींबू का रस लिया है। सेसमे सीड्स जिसे हम सफ़ेद तिल कहते हैं उसको ड्राई रोस्ट कर लिया है। ड्राई रोस्ट किए हुए पीनट्स और ये कुछ अनार के दाने लिए हैं। बारीक कटा हुआ धनिया और 1 टेबलस्पून जितना हम शहद इस्तेमाल करेंगे।
ये रेसिपी बहुत ही सिंपल सी है, तो इसे चटपटा बनाने के लिए हम एक खट्टा मीठा सा टेंगी जैसा ड्रेसिंग बनाएंगे जिससे हमारा Sweet Potato chat बहुत ही टेस्टी बनेगा।
ड्रेसिंग बनाने के लिए एक जार में नींबू का रस, सेंधा नमक, थोड़ी सी हरी मिर्च और 1 टेबलस्पून जितना हम शहद डाल देंगे। शहद की जगह आप गुड़ या शक्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ढक्कन लगा के हल्का सा शेक करेंगे और इसे हम साइड में रख देंगे। अब यहाँ पे हमारे Sweet Potato जो है वो बॉईल हो गए हैं। इसे हम निकाल लेंगे और इसके छिलके उतार लेंगे। छिलके उतार के बस हल्का सा ठंडा करके इसे हमें इस तरह से राउंड शेप में कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसे पूरे तरीके से नहीं पकाया है, अंदर से अभी भी थोड़ा सा कच्चा है। अब यहाँ पे हमें Sweet Potato को शैलो फ्राई करना है। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं,
लेकिन जहाँ पे शैलो फ्राई से काम हो जाए ना वहाँ पे मैं डीप फ्राई अवॉइड ही करती हूँ।
एक पैन में 1 टेबलस्पून जितना तेल डाल देंगे। यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही तेल हल्का सा गर्म हो जाए सारे Sweet Potato के जो पीसेस हैं वो हम इसमें रख देंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है। स्लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। इसमें जो हल्का सा कच्चापन है ना वो भी अभी अच्छे से पक जाएगा।
अभी यहाँ पे हमें दोनों तरफ से इसे अच्छे से उलट पलट करके गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाएंगे, जिससे हमारी चाट जो है वो क्रंची बनेगी। ये दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से पक गए हैं और आप देख सकते हैं पैन में अभी भी ढेर सारा ऑयल बचा है। इसमें तेल की मात्रा जो है वो बहुत ही कम जाती है, इसलिए ये चाट मुझे ज़्यादा पसंद है। अब इसके हम पीसेस कर लेंगे। पहले ही कर लेते ना तो हमको फ्राई करने में थोड़ी सी तकलीफ़ होती, इसीलिए हमने इसे फ्राई करने के बाद कट किया है। अब इसे हम एक बाउल में ले लेंगे और सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। सबसे पहले जाएगा सफ़ेद तिल, रोस्टेड पीनट्स, अनारदाने, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ धनिया और ये जो हमने ड्रेसिंग बनाई है ना, अब इसके ऊपर हम इसे डाल देंगे। ये जो है वो चाट का हीरो इंग्रेडिएंट्स है। जितने भी फ्लेवर्स और टेस्ट जो है ना वो ये ड्रेसिंग की वजह से ही आएंगे। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इसे हम सर्व करते हैं। आज मैंने इसे उपवास के लिए बनाया है। अगर आप बिना vrat के बना रहे हैं तो इसके ऊपर थोड़ी सी सेव भी डाल सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो इसके ऊपर फराली चिवड़ा भी डाल सकते हैं। लेकिन मैंने ऐसा कुछ भी नहीं डाला है क्योंकि हम बाहर का जो फराली चिवड़ा है ना वो उपवास में नहीं खाते हैं। अगर कोई इंग्रेडिएंट्स ऐसा हो जिसे आप उपवास में ना खाते हो तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। और अगर आप कुछ सजेशन देना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ट्रस्ट मी, ये रेसिपी बहुत ही चटपटी बनती है, तो आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
है ना बहुत ही आसान रेसिपी, तो आप भी ट्राई कीजिए और कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और अगर आपको हमारी रेसिपीज पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हम जब भी कोई नई रेसिपीज डालें आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you for watching and keep sharing.